रिसेंटली मैंने capital Smart City के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर मलिक असलम साहब का एक इंटरव्यू रिकॉर्ड किया था। तो इंटरव्यू के नीचे बहुत ज़्यादा जो कमेंट्स थे वो ये थे कि capital Smart City की साइट पे इंटरचेंज कंस्ट्रक्शन का आगाज़ कब होगा। ये सवाल मेंबर्स का वैसे मुझे इनबॉक्स में भी और वैसे कमेंट्स में भी और वैसे इन जनरल कॉल्स में भी बहुत ज़्यादा सुनने को मिलता है कि capital Smart City की साइट पे जो इंटरचेंज कंस्ट्रक्शन का आगाज़ होगा नेशनल हाईवे अथॉरिटी या एफ डब्ल्यू ओ की तरफ से वो कब होगा, यानी NHA वाले इसको कंस्ट्रक्ट कब करेंगे। जस्ट फॉर द रिकॉर्ड, इस वक्त नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से जो प्रॉपरली साइट पे इंटरचेंज कंस्ट्रक्शन का आगाज़ है वो हो चुका है। जो सामने आपको टोल प्लाजा की जो साइट नज़र आ रही है, ये इसको स्मार्ट सिटी वाले कंस्ट्रक्ट नहीं कर रहे, यानी इसके ऊपर जो फंड्स खर्च हो रहे हैं, इसके ऊपर जो पैसा खर्च हो रहा है वो स्मार्ट सिटी वाले खर्च नहीं कर रहे। इसको इटसेल्फ जो स्मार्ट सिटी ने इसकी सिक्सटी थाउजेंड पर कनाल के हिसाब से जिसकी अप्रूवल ली थी, तकरीबन ढाई तीन अरब रुपया जो पे किया था नेशनल हाईवे अथॉरिटी को, वो नेशनल हाईवे अथॉरिटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि ये जो लैंड है ये उनके नाम पे है। सोसाइटी ने इसके लिए थ्री हंड्रेड एटी फोर कनाल की जो लैंड थी वो नेशनल हाईवे अथॉरिटी के नाम करवाई थी ताकि सोसाइटी की तरफ से इस पर प्रॉपर कंस्ट्रक्शन की इंटरचेंज कंप्लीट की जा सके। तो अभी जो आपको साइट पर डेवलपमेंट का काम नजर आता है, माँ सिवाय उस रोड के जो सोसाइटी की तरफ से कनेक्ट किया जाएगा चार सौ फीट रोड को इंटरचेंज के साथ, तमाम की तमाम जितनी कंस्ट्रक्शन होगी वो नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से होगी। अब आते हैं जी दूसरा पॉइंट कि जिस तरह इंटरचेंज की प्रॉपरली एक कहते हैं कि लुक बनती है, नजर आता है, क्योंकि इंटरचेंज का आगाज़ जो हुआ है तकरीबन हार्डली इसको एक महीने का टाइम गुजरा है, एक महीने या चालीस दिन का टाइम गुजरा है। अभी साइट पर जो चीज़ें हो रही हैं वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो इनिशियल फेज़ में है। अभी चूँकि पाकिस्तान में गवर्नमेंट भी इंस्टेबल है, डॉलर का रेट भी इंस्टेबल है और बाकी बहुत सारी चीज़ें भी इंस्टेबल है, तो नेशनल हाईवे अथॉरिटी या एफ डब्ल्यू की तरफ से उस तरह से आपको पेस नज़र नहीं आती, जैसा स्पीड होती है ना वो नज़र नहीं आती कि आप सोचें आप रात को सो के उठे सुबह उठें तो इंटरचेंज बना होगा, ऐसा नहीं होगा। टिल the time Pakistan में थोड़े से हालात ठीक नहीं होते आपको प्रॉपरली साइट पर जो कंस्ट्रक्शन है। लेकिन सबसे बड़ा एडवांटेज ये ना कि साइट पर कंस्ट्रक्शन जो है वो होने के साथ साथ आप साइट पर एक्सेस ले सकते हैं। यानी मोटरवे पे मैं आज की डेट में, यानी आज ट्वेल्थ फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को आज भी साइट पे मैं होके आया हूँ और साइट पे सारी अपडेटेड फुटेज रिकॉर्ड करके लाया हूँ। तो ये जितनी साइट भी आपको जाने का आने जाने की एक्सेस होती है, तो मैं दूसरों की बात नहीं करता मेंबर्स की कि मेंबर्स को साइट पे जाने में कितनी मुश्किल आती हैं या मेंबर्स को साइट पे जाने के लिए क्या डिफिकल्टीज पेश आती हैं। मैं अपना बताता हूँ कि इनिशियली जब मैं स्मार्ट की साइट पे मैं दो हज़ार सत्रह से स्टार्ट करूँ तो मैं स्मार्ट की साइट पे जाने के लिए पूरा दिन रिजर्व करना पड़ता था, क्योंकि जीरो पॉइंट से ऑलमोस्ट एटी किलोमीटर का डिस्टेंस बनता था, सिक्सटी एट किलोमीटर का डिस्टेंस था प्रिसाइसली, लेकिन अराउंड अबाउट एटी किलोमीटर बन जाता जब इंटरचेंज से राइट लेफ्ट आप उतरते थे तो इतना डिस्टेंस बन जाता था। तो इतना डिस्टेंस जो मेरा कट होकर आज की डेट में thirty six thirty seven kilometre का डिस्टेंस मेरा हो गया है जीरो पॉइंट से। तो मेरे लिए देखा जाए तो एक्सेस पॉइंट बहुत आसान है। तो जनरल मेंबर्स जो सोसाइटी के अंदर ऑलरेडी प्लॉट्स होल्ड करते हैं उनके लिए भी चीज़ इतनी आसान है कि आप साइट पर जाके प्रॉपरली विजिट करके अपने प्लॉट देख सकते हैं। ये भी पाकिस्तान में जितनी इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, उसके अलावा पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इन सारों का इफेक्ट पाकिस्तान की कौमी जो ओवरऑल मईशत होती है उस पर पड़ता है। तो पाकिस्तान में प्रोसेस जो कामों का वो स्लो ज़रूर हुआ है, लेकिन ये नहीं हुआ कि प्रोसेस ख़त्म हो गया हो। आपको ये चीज़ जो प्रीमिसेस आपको नज़र आ रही हैं आपको एग्जैक्टली एक दिन एक महीना पहले या चालीस दिन पहले नज़र आती थी, तो आंसर है नहीं, यहाँ पर कुछ भी एग्जिस्ट नहीं करता था।
आज ये सारा कुछ ज़मीन पे एग्जिस्ट करता है। ये सारा कुछ होने के लिए सोसाइटी को चालीस दिन का टाइम लगा। अब इमेजिन करेंगे अगले तकरीबन आप एक साल की बात कर लें, एक साल छः महीने के अंदर साइट पे आपको जो चेंजेस नजर आएंगे वो चेंजेस किस तरह के होंगे। साइट पर जो डेवलपमेंट है अभी आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा पेस पकड़ेगी। नंबर वन कि इंटरचेंज के जो प्रॉपरली अभी ये टोल प्लाजा वगैरह कंस्ट्रक्ट होंगे तो हर बंदे के लिए इंटरचेंज पे एक्सेस ओपन हो जाएगी, आपको कोई पास लेने की ज़रूरत नहीं है। आप प्रॉपरली जैसे ही Bhamra interchange toll plaza cross करेंगे, आप जैसे ही मोटरवे पर चढ़ेंगे, आप जाके स्मार्ट सिटी के इंटरचेंज से एक्सेस लेके नीचे उतर सकते हैं। आपको किसी थर्ड पर्सन की ज़रूरत नहीं है इसमें इसके पास लेने के लिए। ये चीज़ होने के लिए सोसाइटी को ज़्यादा से ज़्यादा आप तकरीबन कह लें कि तीन महीने का टाइम रिक्वायर्ड है। बाकी जो इंटरचेंज की साइज वाइज कंस्ट्रक्शन है ये स्लिप इन है, दूसरी साइड से मोटरवे के स्लिप आउट में आज बात कर रहा था साइड पे एक साइट इंजीनियर से, वो कहते हैं अगले तकरीबन महीने डेढ़ महीने के अंदर आप देखेंगे कि मोटरवे की जो अपोजिट साइड है, यानी जहाँ पे प्राइम टू वाली साइड बनती है, उस साइड पर भी आपको स्लिप आउट मिल जाएगा। तो बीच में जो मंदवाल वाला पुल है उससे आप चढ़ के दूसरी साइड जा सकते हैं और उससे आप एग्जिट लेके इस्लामाबाद भी जा सकते हैं। और यहाँ से आपको वैसे भी जो करंटली एंट्रेंस है इसी इन से आप जो है वो एंटर होके capital smart city में जा सकते हैं। और लाहौर जाना चाहें तो यहीं से लाहौर भी जा सकते हैं। और लाहौर से आ रहे हों तो जो स्लिप आउट होगा दूसरी तरफ मोटरवे के, जिस पर आपको खैरी मुरत रेंज मैंने अभी मार्क किया है वीडियो में, इस साइड पर आपको प्रॉपरली स्लिप आउट भी मिल जाएगा। तो ये आने वाले दिनों में आपको स्मार्ट सिटी में चेंजेस जो हैं नज़र आएंगे। ये है ओवरऑल स्मार्ट सिटी की अपडेट आज की twelfth of February twenty twenty three की, कि साइट पर डेवलपमेंट का स्टेटस इसको यहाँ स्टैंड करता है। बाकी मैं चीज़ें आपको गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से मैं डिटेल्स एक्सप्लेन करता हूँ ताकि मेंबर्स को इन जनरल एक अच्छी रहनुमाई मिल सके कि उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। इस वक्त में capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं। मास्टर प्लान में जो स्पेसिफिकली जिस एरिया के हवाले से आज की वीडियो वो ये वाला एरिया बनता है जहाँ पे इंटरचेंज कंस्ट्रक्ट हो रहा है। अब मैं इसमें जो कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा, नंबर वन के इस पर नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से इंटरचेंज कंस्ट्रक्शन कब स्टार्ट होगी वो मैंने ऑलरेडी वीडियो के स्टार्ट में एक्सप्लेन कर दिया है। और इसकी ऑपोजिट साइड पे जो एक सवाल पूछा जाता है कॉमनली कि ओवरसीज़ प्राइम टू की लैंड कहाँ पे होगी और एक डी एच ए नाइन की बात की जाती है उसकी लैंड कहाँ पे होगी, तो आपको इंशाल्लाह उस हवाले से भी इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। ये जो आपको ब्राउनिंग वाला पार्ट नज़र आ रहा है सारा डी एच ए नाइन की प्रीमिसेस है। और इस प्रीमिसेस से आप इस तरफ मूव करते हैं तो जहाँ पे आपको मंदवाल ब्रिज नज़र आता है इंटरचेंज के साथ, इस वाले पॉइंट पे यहाँ पे आपको सोसाइटी का कैंप ऑफिस भी नज़र आता है। ये आपको कुछ जो रूम्स नज़र आ रहे हैं ये सोसाइटी का कैंप ऑफिस है, यानी सोसाइटी के जितने सीनियर साइट मैनेजमेंट है वो यहाँ पे बैठते हैं। और इसकी बैक साइड वाली जो लैंड है ये सारी की सारी लैंड जो ओवरसीज़ प्राइम टू या जो भी इस पर लॉन्च किया जाएगा अक्रॉस the motorway होगा, यानी अपोजिट साइड टू मोटरवे। और ये साइड जो आपको नज़र आ रही है सारी ये गली जागीर रोड, इस तरफ नीचे जो रोड जाता है सारा, इस तरफ डी एच ए नाइन और सिर्फ और सिर्फ capital smart city की प्रीमिसेस हैं और इस तरफ आके सारी blue world city की प्रीमिसेस हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे आपको डाउनटाउन अगर आप मोटरवे से ट्रैवल करते हैं टुवर्ड्स मोटरवे टुवर्ड्स लाहौर, तो आपको यहाँ से जो प्रीमिसेस नज़र आती हैं ये लाहौर जो डाउनटाउन है blue world city का वो यहाँ पे नज़र आता है। जो साद नज़ीर साहब ने रिसेंटली blue world city की एक वीडियो पोस्ट की थी कि अभी हम जैद एवेन्यू, जिसकी जैद एवेन्यू की तर्ज पे ही हम यहाँ पे blue world city express way यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करेंगे, तो वो इसके इस जगह बनाई जाएगी जहाँ से ओवरहेड ब्रिज के थ्रू, यानी यहाँ से ब्रिज निकाला जाएगा जो कनेक्ट करेगी मोटरवे की अपोजिट साइड को, इंटरचेंज नहीं ब्रिज निकाला जाएगा जिससे जाके अपोजिट साइड की सारी जो लैंड होगी उसको एक्सेस किया जा सकेगा। तो इस पर फ्यूचर में आपको इस साइड पे काफ़ी ज़्यादा मोटरवे के अपोजिट साइड पे सोसाइटीज़ लॉन्च होती नजर आएंगी, डेवलपमेंट नजर आएगी। डी एच ए की आप ज़्यादा से ज़्यादा एक से डेढ़ महीने का टाइम रह गया डी एच ए ऑफिशियली मार्केट में अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर देगा, जो एक्सपेक्टेड प्राइस 1.8 करोड़ होगी, एक करोड़ अस्सी लाख कनाल के प्लॉट की प्राइस होगी। बट उसमें बाद में किसी और टॉपिक में वीडियो बनाऊंगा। आज इस टॉपिक को डिस्कस करते हैं capital smart city interchange को। Capital smart city का जो इंटरचेंज आपको ये वाली प्रीमिसेस नज़र आ रही हैं, इस इंटरचेंज से अगर आप अभी आज की डेट में जाना चाहें, मैं मैप लाइट कर दूँ थोड़ा, अगर आज आज की डेट से आप साइट पर जाना चाहते हैं तो आपको ये वाला एक्सेस पॉइंट मिलता है। आ, अल्लाह का शुक्र है कि साइट पे इस वक्त जो गूगल अर्थ की इमेजेस हैं वो काफ़ी हद तक अपडेट हो गई हैं। ये मोस्ट रिसेंट इमेजेस आपको नज़र आ रही हैं, तो आपको काफ़ी हद तक वैसे भी इन जनरल भी आइडिया मिल जाएगा कि इस तरह डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। ये सारा का सारा एरिया जो है ये overseas central का एरिया बनता है। ये पहले इमेजेस अपडेट नहीं थी गूगल अर्थ पे, और ये सारी की सारी जो टेरिटरी है नज़र आ रही है आपको, ये सारी की सारी अब capital smart city की प्रीमिसेस है। मैं वैसे मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये हार्मनी पार्क ब्लॉक जो overseas central वाला है ये भी सारा तैयार हो गया है। इस तरह इस ब्राउनिंग हो गई है, और सिलिकॉन वैली में काफ़ी हद तक ब्राउनिंग मुकम्मल हो चुकी है, ये आपको नज़र आ रहा है। राइट साइड रहती है, लेकिन ये वाली साइड काफ़ी सिलिकॉन वैली की भी तैयार हो चुकी है। अगर हम बात करें overseas central की, मैं साथ overseas central का जो मैप है वो भी ऑन कर देता हूँ ताकि आपको मेंबर्स को क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि अपडेटेड इमेजेस के लिहाज से अभी जो साइट पे डेवलपमेंट का स्टेटस है वो क्या बनता है capital smart city का। जो गूगल अर्थ पे इमेजेस अपडेट हुई हैं, प्रीवियसली इमेजेस काफ़ी टाइम से पेंडिंग थी, अपडेट नहीं हो रही थी, तो उस वजह से मेंबर्स को ज़ाहिर सी बात है कि अपडेट करने में थोड़ी सी मुश्किल पेश आती थी। लेकिन अभी साइट पे तमाम की तमाम चीज़ें जो हंड्रेड परसेंट अपडेट हो चुकी हैं। मैं आपको बल्कि मेन जो मास्टर प्लान है वो बंद कर देता हूँ। ओके, ये सेक्टर ए है। मैं इसमें इंटरचेंज के साथ साथ जो सेक्टर हैं उनकी मैं ओवरऑल इन जनरल थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूँ, बाकी मैं सेक्टर्स पर जाके बाद में एक्सप्लेन कर दूँगा। अगर हम बात करें सेक्टर ए की, overseas central के मैप की, तो सेक्टर ए की जो लैंड है उसमें माँ सिवाय जो आठ मरला कमर्शियल इस तरफ आते हैं, ये इसमें थोड़ी सी लिटिगेशन नज़र आ रही है गूगल अर्थ पे। याद रहे ये मोस्ट अपडेटेड इमेजेस हैं, क्योंकि पिछली इमेजेस में ये इंटरचेंज वाला पार्ट मैं इंटरचेंज ही बनाने लगा था, लेकिन मैं अभी देखा यार ये तो अपडेट हो गई हैं, तो मेंबर्स को जनरली ब्रीफ कर दूँ मैप पे, क्योंकि अक्सर लोग बात करते हैं कि मैप पे ब्रीफ कर दें, तो मैप पे मेरे पास एक्सेस ही मौजूद नहीं थी। अभी आपको ये वाला रोड जो है इसके आने वाले दिनों में कनेक्टिविटी नज़र आएगी, इस पार्ट से इंटरचेंज इंटर होगी, अभी यहाँ तक ही बनेगा और उसके बाद इसको 400 फीट रोड से यहाँ से कनेक्ट कर दिया जाएगा और आगे जाके एक्सपेंड करता रहेगा। लेकिन हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ सेंट्रल के पहले कि इसमें कौन से पार्ट में डेवलपमेंट हुई है। सिलिकॉन वैली का आपको आधा पार्ट नज़र आ रहा है कि जिसमें डेवलपमेंट होगी और आधा पार्ट ऐसा जो बाकी है, ये आपको ब्राउनिंग काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो गया होगा। सिलिकॉन वैली से नीचे जो आता है वो आता है सी एस सी का मास्टर प्लान, और मास्टर प्लान पर अगर देखें तो, बल्कि मैं मास्टर प्लान भी छोड़ें, हार्मनी पार्क overseas central का जो मैप है वो भी ऑन कर लेता हूँ ताकि उसकी भी क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाए कि overseas central harmony park जिसमें थ्री पॉइंट फाइव मरला और कुछ पाँच मरला की कटिंग दी है, सात मरला की हैं, वहाँ पर डेवलपमेंट क्या है। सेक्टर एच की बात करते हैं, सेक्टर एच से स्टार्ट करते हैं, फिर मैं ऊपर तक जाऊँगा इंटरचेंज तक। सेक्टर एच की बात करें तो उसकी लैंड तकरीबन तमाम की तमाम लैंड क्लियर्ड है, ब्राउन्ड है, हर चीज़ मुकम्मल होके है। अगर हम बात करें सेक्टर एच के अपोजिट साइड पर सेक्टर जे, तमाम की तमाम लैंड मुकम्मल है, डेवलप्ड है और प्रिक्योर्ड है, नीचे मुकम्मल आपको ब्राउनिंग भी नज़र आ रही है। अगर हम बात करें सेक्टर के की, तो सेक्टर के भी तकरीबन तमाम की तमाम लैंड थ्री पॉइंट फाइव मरला की प्रिक्योर्ड है और नीचे आपको ब्राउनिंग भी नज़र आ रही है। सेक्टर एल की बात करें तो सेक्टर एल की तमाम की तमाम लैंड नहीं है प्रिक्योर, यानी कि शुरू के कुछ स्ट्रीट्स हैं, रोड फोर्टी फीट वाइड ये रोड तैयार है, स्ट्रीट नंबर नाइन पार्शली रेडी है, street eight, street seven, street six, street five, street four, street three and street two and street one litigated है। यहाँ पे ज़मीन सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है, तो बल्कि नहीं है, नीचे ब्राउनिंग नज़र आ रही है। आ, कुछ स्ट्रीट का पार्शल पार्ट है जो ब्राउन हुआ हुआ है, कुछ पार्शल पार्ट है जो ब्राउन नहीं है, तो आपको सेक्टर एल के भी यहाँ तक आइडिया मिल जाता है। ये तो कि हार्मनी पार्क वाला जो मैप था उस पर लोकेशंस का जिक्र कि उस पर कितनी लैंड सोसाइटी के पास डेवलप्ड है, कितनी लैंड नहीं है। अब जाते हैं स्पेसिफिकली overseas central वाली लैंड पे, उस पर सेक्टर ए से स्टार्ट करते हैं। सेक्टर ए की अगर बात करें तो सेक्टर ए में जो कुछ कमर्शियल प्लॉट्स हैं ये तमाम के तमाम लिटिगेटेड हैं अभी तक, अभी तक इनकी लैंड जो है ब्राउन नहीं हुई। बाकी रेजिडेंशियल प्लॉट्स जितने हैं स्पेसिफिकली विलाज वाले प्लॉट हैं सारे के सारे तैयार हैं, और बाकी नीचे नॉर्मल भी जो बारह मरला के प्लॉट हैं तमाम के तमाम प्लॉट तैयार हैं, सिवाय इन कॉर्नर प्लॉट्स के। ये वाला कॉर्नर, ये वाला कॉर्नर, आप स्ट्रीट फाइव के दोनों कॉर्नर, स्ट्रीट फोर के दोनों कॉर्नर, स्ट्रीट थ्री के दोनों कॉर्नर और स्ट्रीट टू के दोनों कॉर्नर और स्ट्रीट वन के दोनों कॉर्नर की लैंड सोसाइटी के पास अवेलेबल नहीं है। इसको आप गूगल पे घर बैठ के खुद भी टैली कर सकते हैं, उसमें मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद भी देख सकते हैं इसको। आते हैं जी सेक्टर ए की बाकी जो कनाल की कटिंग्स हैं और बारह मरला की कटिंग जो इस जगह आती हैं, इसमें बनती है स्ट्रीट आपकी सिक्स सेवन एट, तमाम के तमाम स्ट्रीट जो हैं वो लेवल्ड भी हैं और उन पर ब्राउनिंग भी हुई हुई है, ये आप देख सकते हैं। ओके, कुछ पार्शल पार्ट है यहाँ पे, स्पेसिफिकली लेन नंबर सिक्स कह लें और उससे प्लॉट नंबर इलेवन और टेन कह लें, और इसकी बैक साइड वाला जो प्लॉट है दो कनाल का प्लॉट नंबर एट कह लें, इसकी लैंड लिटिगेटेड है, बाकी लैंड क्लियर है। ए ब्लॉक में बाकी बात करें तो ए ब्लॉक में बाकी जो कनाल के प्लॉट हैं और दो कनाल के प्लॉट हैं तमाम की तमाम लैंड क्लियर है, सिवाय एक दो प्लॉट हैं उसको लेटेस्ट स्टेज भी शायद सोसाइटी कर ले कवर, लेकिन आज की डेट में वो नहीं है। बाकी ये जो बीच में आपको वाटर ड्रेनेज नज़र आ रही है जो कनेक्टिविटी यहाँ से मिलती है सेक्टर ए के दरमियान में से, ये वाला पार्ट है। इसके ऑपोजिट साइड देखें सेक्टर बी की लैंड को, तो सेक्टर बी की जो लैंड बनती है उसमें भी आपकी मोस्टली पार्ट है जो लैंड का वो क्लियर्ड है, और बाकी यस मोस्टली पार्ट क्लियर्ड है, इसमें ऐसा कोई इशू नहीं है। बाकी यहाँ पे जो मिनी मार्केट का प्लॉट है, जो बाकी मॉस का प्लॉट है, पार्किंग का प्लॉट है, इन पे अभी लिटिगेशन है, अभी यहाँ पे क्लियर नहीं है। सेक्टर सी पे लिटिगेशन, यस सेक्टर सी पे यहाँ पे ग्रीन वाला पार्ट नज़र आ रहा है और नीचे वाली ज़मीन जो है वहाँ पे प्रॉपरली काश्तकारी भी नज़र आ रही है, तो ये पार्ट अभी लिटिगेटेड है, लेटेस्ट भी क्लियर होगा, लेट्स सी. लेकिन सेक्टर सी की अगर बात करें कनाल के प्लॉट की, specifically on lane number two and lane number one, ये वाले प्लॉट्स की लैंड जो है आधी लैंड ऑपोजिट साइड पे और बीच में जो प्लॉट नंबर आता है आपका, आई गेस प्लॉट नंबर ये इलेवन ट्वेल्व बनता है, नहीं sorry plot number six seven four five six seven, ये प्लॉट की लैंड लिटिगेटेड लग रही है, लेकिन बाकी लैंड जो है वो क्लियर है, होपफुली बाकी ये भी क्लियर हो जाएगी। सामने चार मरला आठ मरला कमर्शियल हैं, इनकी लैंड भी लिटिगेटेड है आज की डेट में। ये सेक्टर सी हो गया। ऑपोजिट साइड चलते हैं सेक्टर सी से आगे सेक्टर ए बी सी मैंने ए ए एक्सप्लेन किया, सी एक्सप्लेन किया, अब आ जाते हैं बी ब्लॉक पे। बी ब्लॉक की लैंड की अगर बात करें तो बी ब्लॉक की लैंड क्लियर है सिवाय इन प्लॉट्स के। ये स्ट्रीट नंबर सिक्स पे जो प्लॉट नंबर आते हैं, to be precise plot number six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ये वाले प्लॉट की लैंड लिटिगेटेड है। और अगर बात करें पीछे स्ट्रीट नंबर सेवन पे तो plot number six, seven, eight, nine, ten, eleven, ये जो प्लॉट है उनकी लिटिगेटेड लैंड जो है वो अभी तक लिटिगेशन में है। और इसके अलावा बात करें बीच में लीनियर पार्क की, तो लीनियर पार्क वाली लैंड जो बनती है वो भी लिटिगेशन में है, अभी उसकी लैंड जो है वो क्लियर नहीं है। असल मसला जो लैंड का आता है वो आता है sector D onwards. Sector D onwards जो है मसला लैंड का क्लियर है। अभी ये ये आप गूगल पर देख सकते हैं प्रॉपरली नीचे जो है वो अभी तक क्लियरली विजिबल है कि यहाँ पे लैंड प्रोक्योर्ड नहीं है। लेटेस्ट स्टेज पे हो जाती है तो well and good. For the time being sector D की जो लैंड है उसके नीचे तमाम के तमाम जो ज़मीन ऑलरेडी मौजूद है वो उसी तरह से मौजूद है, उसकी लैंड क्लियर नहीं है। मासवाए विलास वाली साइड की street twenty two, twenty three, twenty one, twenty, nineteen and eighteen, in blocks, in streets की एटीन, सेवनटीन स्ट्रीट्स भी इसमें काउंट कर लें। इन स्ट्रीट्स की जो लैंड है वो नीचे ब्राउन है, पार्शल ब्राउन है, और जो लेन बनती है लेन नंबर वन, इसकी लैंड जो है वो क्लियर नहीं है। ये आ गया सिंपल सेक्टर डी की बात। अब आते हैं सेक्टर ई की बात पर। तो सेक्टर ई वाले पार्ट में से इनिशियल जितनी स्ट्रीट्स हैं अगर काउंट करें तो street seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, इनकी लैंड मुकम्मल क्लियर्ड है। और लेन लेन की अगर बात करें तो लेन आप इसको लेन थ्री कह लें, लेन वन कह लें, इनकी लैंड जो है वो भी क्लियर्ड है। <clears throat> ये हो गया सेक्टर ई। डी की लैंड में मसला है, ई की लैंड मुकम्मल क्लियर है और ई की लैंड ये आगे कंटिन्यू करती है। ये ई ब्लॉक ही है, इसमें मेरे ख्याल में यहाँ तक ना तकरीबन तमाम लैंड क्लियर्ड है। लिटिगेशन जाके स्टार्ट होती है स्पेसिफिकली जहाँ पे एक्सेस रोड 180 फीट है, एक्सेस वन रोड, इस पर लिटिगेशन स्टार्ट होती है। इस रोड पर लैंड जो है अब तक क्लियर नहीं है, लेटेस्ट स्टेज पे क्लियर हो जाए तो नो आइडिया। अगर हम बात करें सेक्टर एफ की, तो सेक्टर एफ की स्ट्रीट वन है जो मेन रोड है, दोनों की लैंड मौजूद नहीं है। स्ट्रीट टू की लैंड मौजूद नहीं है। स्ट्रीट थ्री, स्ट्रीट फोर, स्ट्रीट फाइव की लैंड जो है उस पर एटलीस्ट आपको ब्राउनिंग साइड पे नज़र आती है। और आगे जो पार्क और उससे आगे जो डॉक्टर इनक्लेव की जहाँ से प्रीमिसेस स्टार्ट होती हैं उस साइड पे भी आपको मुकम्मल लैंड क्लियर नजर आती है। डॉक्टर इनक्लेव भी ज़्यादा लिटिगेटेड है, लेकिन सेक्टर एफ का ये वाला पार्ट जो है शुरू का पार्ट लिटिगेटेड है, पीछे वाला पार्ट क्लियर है। सात मरला वाले प्लॉट्स की बात करें जहाँ पे सात मरला डॉक्टर एफ के प्लॉट लोकेटेड हैं और ब्लॉक एफ के, डॉक्टर एफ नहीं ब्लॉक एफ, इसमें जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं वो लिटिगेशन में है। स्ट्रीट वन की बात करें तो हाफ स्ट्रीट क्लियर है, हाफ लिटिगेटेड है। स्ट्रीट वन नहीं सॉरी स्ट्रीट ट्वेल्व बनता ही है, स्ट्रीट ट्वेल्व। स्ट्रीट इलेवन की बात करें तो हाफ स्ट्रीट क्लियर है, हाफ लिटिगेटेड है। स्ट्रीट टेन की बात करें तो हाफ क्लियर है, हाफ लिटिगेटेड है। स्ट्रीट नाइन की बात करें तो हाफ क्लियर है, हाफ लिटिगेटेड है। और इससे पीछे ये दोनों जो स्ट्रीट्स हैं इनकी भी तकरीबन हाफ क्लियर्ड है और हाफ लिटिगेशन है। ये आ जाता है आपका ब्लॉक एफ। मैंने आपको ए से लेकर ब्लॉक एफ तक सारा एक्सप्लेन कर दिया है, सेक्टर ए से ब्लॉक एफ तक। सेक्टर जी की बात करें तो इसकी लिटिगेशन जो है वो भी देख लेते हैं।
इसकी लिटिगेशन सिर्फ पार्शियल लिटिगेशन नज़र आ रही है और वो नज़र आ रही है आपको क्रॉस में, जिसमें आ जाता है आपका street number twelve, street number eleven and कुछ ये जो जूनियर स्कूल की प्रीमिसेस हैं, मॉस्क की प्रीमिसेस हैं, हायर कॉलेज की प्रीमिसेस हैं और मिनी मार्केट की प्रीमिसेस जो हैं ये लिटिगेशन में है। बाकी जो है लैंड वो ऑलरेडी सारी क्लियर्ड है। बाकी बात करें स्ट्रीट थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, eighteen की, तो वो ऑलरेडी सारी लैंड जो है वो क्लियर्ड है और प्रोक्योर्ड है और वहाँ पे ऑलरेडी ब्राउनिंग हो चुकी है। ये था overseas central सेक्टर की updated site images Google Earth location पे। डॉक्टर एनक्लेव पे आते हैं तो डॉक्टर एनक्लेव का शुरू की जो स्ट्रीट्स हैं जिसमें स्ट्रीट नंबर वन कह दें, स्ट्रीट नंबर ट्वेल्व कह दें, street lane three, lane four partially, ये जो है क्लियर्ड है। बाकी पीछे वाला जो पार्ट, ये वाला पार्ट बनता है स्पेसिफिकली, अगर मैं स्केल से मेजर कर सकूँ तो अप्रॉक्सीमेट एरिया देखते हैं कितना पार्ट है litigated doctor prime block doctor F का, तो ये अप्रॉक्सीमेट एरिया जो बन जाता है प्रीमिसेस का बन जाता है मैंने तेईस एकड़ मल्टीप्लाई कर लें, तकरीबन आप कह लें कि एक सौ पचास एक सौ साठ कनाल का एरिया बनता है, यहाँ से ज़्यादा बनता है थोड़ा सा एक सौ पचहत्तर कनाल कर लें जो लिटिगेशन में है सेक्टर एफ का। ये तो की बात की overseas central की बात है। अब आते हैं जी इस पर गेट प्रेसिंक्ट पे कि गेट प्रेसिंक्ट में जितना रोड है यहाँ तक डेवलप्ड है, बाकी आगे पार्ट लिटिगेशन में है, मतलब लैंड वो प्रोक्योर्ड नहीं है, वो बाद में जब प्रोक्योर होगी तो आपको अपडेट कर दूंगा। तो overseas central की बात की जाए तो हंड्रेड परसेंट लैंड में से तकरीबन around seventy seventy five percent land cleared है, ट्वेंटी फाइव परसेंट लैंड अभी लिटिगेशन में है। जाहिर सी बात है मेंबर का इस पर थोड़ा सा रिएक्शन आ सकता है, बट इन एनी केस ये तो गूगल अर्थ पे फैक्ट्स हैं, मैं इसको डिनाई नहीं कर सकता, मैं इसको ये नहीं कह सकता ये डेवलप्ड है, लेकिन इन जनरल आपको ये वाली साइड जो सारी क्लियर नज़र आती है। और ये इस वक्त गूगल अर्थ पे मोस्ट अपडेटेड इमेजेस हैं, इससे ज़्यादा पहले मैंने अपडेटेड इमेजेस नहीं देखी, ये पहले इमेजेस मौजूद ज़रूर थी गूगल अर्थ पे लेकिन अपडेट नहीं थी। अब आपको प्रॉपरली हर चीज़ अपडेट नज़र आती है। देखें आपको लामायर का डोम यहाँ पे नज़र आ रहा है प्रॉपरली, इस तरह भी सारी चीज़ें क्लियर नज़र आ रही हैं। तो वो तो इन जनरल सारी बात होगी आपकी सेक्टर overseas central की। अब आते हैं दोबारा जी मास्टर प्लान पे कि मास्टर प्लान पे अगर हम देखें कि ओवरऑल इससे लेके एक्सेस पॉइंट इंटरचेंज से लेके कितनी इसकी डेवलपमेंट हुई है मैं वो एक्सप्लेन कर देता हूँ, और बाकी इसकी अपोजिट साइड पे जो चीज़ें आएंगी वो मैं आपको वीडियो में किसी और एक्सप्लेन कर दूंगा, because the video is already lengthy, तो हम इसको दोबारा डिस्कस कर लेंगे किसी और वीडियो में। अगर हम बात करें overseas central की एंड ओवरसीज़ प्राइम की इन जनरल और बाकी ओवरसीज़ ईस्ट और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की, चार डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो मेन है, तो इसमें सबसे ज़्यादा जो इस वक्त आपके लिए सूटेबिलिटी वाइज सूट करता है that is overseas prime one, because इसकी लैंड सारी की सारी प्रोक्योर्ड है और मोस्टली लैंड ऐसी है जो डेवलप्ड भी है, आपको गूगल अर्थ पे नज़र भी आ रही है। सेक्टर डी की मुकम्मल कारपेटिंग नज़र आ रही है, सेक्टर ई पार्शल इसके पोजीशन अवेलेबल है लेकिन ये भी आपके सामने ही है। सेक्टर एफ की आपके सामने स्ट्रीट नज़र आ रही हैं, सारी क्लियर्ड है, कारपेटिंग रहती है लेकिन वैसे क्लियर्ड है। सेक्टर ए और बी और सी जो है वो ऑलरेडी सारा क्लियर्ड है, इसमें मुकम्मल आपको स्ट्रीट कटिंग नज़र आ रही है। बाकी प्लॉट्स जब आपको पोजीशन अप्लाई करेगा तो उसको मोस्ट अपडेटेड इमेजेस मिल जाएंगी, लेकिन अभी ये सीन है इसका कि ये ओवरऑल इमेजेस है। मैं भी ट्राई करूँगा कि सेपरेटली मैप पे गूगल अर्थ पे अपडेट होगी चीज़ें तो मैं सेपरेटली इंशाल्लाह इस पर डिटेल वीडियो बना दूंगा। फॉर the timing interchange की प्रीमिसेस की बात करें तो इंटरचेंज की प्रीमिसेस जो हैं वो इस वक्त साइट पे तमाम चीज़ें जो हैं वो आप एक्सेस ले सकते हैं प्रॉपरली, और एक्सेस के अलावा यहाँ साइड पे आपको प्रॉपर एग्जैक्टिव ब्लॉक तक या किसी ब्लॉक तक एक्सेस इस इंटरचेंज से पॉसिबल हुई है। प्रीवियसली जो डिस्टेंस बनता ज़ीरो पॉइंट से वो बहुत ज़्यादा था, यानी हमने ज़ीरो पॉइंट से पहले यहाँ से आना है, मूव करना है। ये आपको शकरपड़ियाँ परेड ग्राउंड है, यहाँ से आप इधर आते हैं, शकरपड़ियाँ नेशनल पार्क है सॉरी, और यहाँ से अगर आप इंटरचेंज एक्सेस लेते हैं तो आपको ये पॉइंट मिलता है एक्सेस के लिए इधर तक। वैसे अदरवाइज़ आपको ये पूरा मोटरवे क्रॉस करके आगे जाके चक्री और इस पॉइंट से वापस आप इस रोड पे वापस आते थे जैसे एंट्री मिलती थी। अभी आपको इधर से एंट्री मिलती है, तो काफ़ी डिस्टेंस कट हुआ है as compare to the previous map या प्रीवियस जो लोकेशन थी, लेकिन यानी कि बेटर लेट देन नेवर, कुछ ना होने से कुछ बेहतर है। तो इंटरचेंज पे जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी की तरफ से भी टोल प्लाजा काम है वो भी साइड पे ऑपरेशनल है, और बाकी जो चीज़ें हैं वो विद द पैसेज ऑफ टाइम जब मुकम्मल होंगी तो इंशाल्लाह मैं आपको उस हवाले से भी मज़ीद अपडेट करता रहा करूँगा। ये आपको यहाँ पे टोल प्लाजा की प्रीमिसेस नज़र आ रही हैं। ये ट्वेल्थ फरवरी की मैंने जो वीडियो स्टार्ट की थी शुरू में वो ट्वेल्थ फरवरी की वीडियो थी, और यहाँ पे टोल प्लाजा की प्रीमिसेस बन रही हैं। और इससे आगे जो है मेन रोड वो एक्सटेंड हो जाएगा, ये मेन रोड की प्रीमिसेस ही हैं ये सारी, और एक्सटेंड जाके इसने चार सौ फीट रोड में जाके मैच करना है, वो इस पॉइंट पे करना है जहाँ से आगे डॉक्टर इनक्लेव से अगर आप लेफ्ट होते हैं तो आप जाके पूरे ओवरसीज सेंट्रल एग्जीक्यूटिव ब्लॉक या किसी और ब्लॉक को एक्सेस कर सकते हैं। Again back to real time footage, जैसे अपनी स्क्रीन पे दोबारा वही ओवरसीज सेंट्रल एक्सेस पॉइंट की जहाँ से डॉक्टर एनक्लेव को एक्सेस मिलता है, इंटरचेंज का एक्सेस मिलता है, और capital Smart City का जो अपना एक्सेस पॉइंट है मेन एम टू मोटरवे पे, उसकी प्रीमिसेस आपको नजर आ रही हैं। अब ओवरसीज़ प्राइम टू की जो प्रीमिसेस हैं वो अक्रॉस दी मोटरवे जो मैंने मार्क भी की हुई हैं। ये जो प्रीमिसेस हैं अभी सोसाइटी की तरफ से इसका कोई लेआउट प्लान जो है वो जारी नहीं किया गया। जब सोसाइटी की तरफ से इसका लेआउट प्लान जारी किया जाएगा तो इंशाल्लाह मेंबर्स को इस हवाले में तमाम अपडेट मैं प्रोवाइड कर दूंगा कि इसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या बनती है ओवरसीज़ प्राइम टू की या ओवरसीज़ प्राइम टू की बाकी चीज़ें, क्योंकि मेंबर्स का सवाल इस बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ये जो मैंने आज वीडियो बनाई है नेशनल हाईवे वाले टॉपिक पे, ये इसलिए बनाई है कि ताकि मेंबर्स को एक सेटिस्फैक्ट्री आंसर मिल सके कि प्रीवियसली पिछले साल आप देख लें और आज की डेट में देख लें तो चीज़ें बहुत ज़्यादा चेंज हुई हैं। ये चेंज जो है ये ओवरनाइट नहीं आते और पाकिस्तान के हालात को देखते हुए ये ओवरनाइट चेंजेस भी बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग फील होते हैं। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital Smart City या Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share. और किसी और टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट में लाजमी बताएं, मैं इंशाल्लाह उस पर चाहूँगा कि डिटेल से आने वाले दिनों में वीडियोज़ बना दूँ। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।